नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। क्या इतनी आसानी से सरेंडर कर देगा खालिस्तानी समर्थक और वारिस पंजाब दे का भगोड़ा amritpal singh, जिसकी तलाश में लगातार सर्च ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं। हर बार पुलिस को चकमा देने में वो कामयाब हो रहा है। कभी दिल्ली में देखा जाता है तो कभी उसकी लोकेशन इंडो नेपाल बॉर्डर पर मिलती है, तो कभी वो इनोवा कार में देखा जाता है, तो कभी गुरुद्वारे की दीवार फांदता नजर आता है। लेकिन अब सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक 18 मार्च से फरार चल रहा अमृतपाल 29 मार्च को सरेंडर कर सकता है। वो अमृतसर के श्री अकाल तख्त साहिब में सरेंडर कर सकता है। हालांकि अब सूत्रों से जानकारी मिली है कि अमृतपाल ने पुलिस के सामने सरेंडर के लिए तीन शर्तें रखी हैं। amritpal singh ने पुलिस के सामने पहली शर्त रखी है कि सरेंडर करने के बाद पुलिस उसकी पिटाई ना करे। अमृतपाल ने दूसरी शर्त पंजाब की जेल में रखने की बात कही है। इसके साथ ही उसकी तीसरी शर्त है कि इसे गिरफ्तार नहीं बल्कि सरेंडर बताया जाए। आपको बता दें कि amritpal singh और उसके साथी पप्पलप्रीत सिंह ने एक बार फिर होशियारपुर शहर के पास एक गांव में पंजाब पुलिस को चकमा दे दिया। अमृतपाल सहित तीन लोगों के साथ एक इनोवा वाहन को पुलिस ने मंगलवार रात एक नाके पर रोका, लेकिन वो अंधेरे में भागने में कामयाब रहा। पुलिस फगवाड़ा से कार का पीछा कर रही थी। बाद में कार फगवाड़ा होशियारपुर मार्ग पर एक गुरुद्वारे के पास इनोवा लावारिस हालत में मिली, जहां से वो गुरुद्वारा की दीवार फांद कर पैदल भाग निकले। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।